और वहाँ पे जो मस्जिद है वो दोनों का गेट सामने है। 1992 में आर्मी वहाँ आती है। 1992 में जब राम मंदिर बनाने की बात होती है और आडवाणी निकलते हैं, वहाँ आर्मी आती है। और अभी उन गलियों में जो बनारस शहर था, उन गलियों का शहर जहाँ पे लोग बुनकर हैं, वहाँ रहते हैं, हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी हैं, दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते क्योंकि एक बेच रहा है और एक बना रहा है। लेकिन वहां पे उन्होंने उन गलियों को तोड़ दिया है। अब आपके सामने जो मस्जिद दूर से दिखती थी गलियों में जा करके, वो आपको सामने दिखती है साथ में। और आपको याद होगा स्लोगन जो बार बार ये कहते थे, अभी ये तो झांकी है, काशी मथुरा बाकी है। ये बहुत खतरनाक है, हमें इस बात को समझना बड़ा जरूरी है। I met a guy yesterday, Afghanistan से वो बंदा। I am staying in Saket, एक हॉस्टल में। तो हॉस्टल में people come from different places. So रात में मैं जब पहुंचा शाहीन बाग से और मैं वहाँ बैठा तो पता चला कि ये अफगानिस्तान से। हम दोनों ने बात की और वो अफगानिस्तान में रह रहे हैं, यहाँ पे पढ़ाई भी कर रहे हैं। He said a very very important thing जो हम नहीं समझ पा रहे। देखिए बाहर के देश के लोग, उन्होंने कहा कि सर अफगानिस्तान में 99% मुस्लिम्स हैं, सिख और हिंदू 1% है। उन 1% का नाम लेकर के उनके साथ बुरा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ये बिल्कुल नहीं है सर। अगर आप जा करके पूछेंगे तो वहां कोई भी हिंदू अपना देश छोड़ के नहीं आएगा क्योंकि वो उसका देश है इस समय। सो ये जो बरगलाया जा रहा है कि भाई अफगानिस्तान और पाकिस्तान और बांग्लादेश में हिंदुओं की हालत बुरी है और सिखों की हालत बुरी है, ये बड़ा खतरनाक है। और इसके लिए उन्होंने जो सबसे खतरनाक टूल यूज किया है वो क्या यूज किया है? Fake videos. हम अचानक, ये हमारे घर में लोग बैठे हैं, मेरे पिताजी, हमारे घर वाले लोग बैठ करके वो न्यूज चैनल देख रहे हैं जो न्यूज चैनल ने अपनी ज़मीर बेच दी, बिल्कुल उनका ज़मीर बिक चुका है। वो क्या दिखा रहे हैं उन्हें समझ में नहीं आ रहा है। वो अचानक पाकिस्तान पर अटैक करने को बोल देते हैं। वो आपको कहते हैं कि कोई भी दाढ़ी वाला वो गलत है, वो मुसलमान है और वो गलत है। इतना जहर, इतना जहर बोया जा रहा है। जिस समय बात करनी चाहिए शिक्षा की, जिस समय बात करनी चाहिए हेल्थ की, the main मुद्दा is education and health, उस समय पे ये लोग क्या कर रहे हैं? उस समय पे ये लोग फीस बढ़ा दे रहे हैं। जिस JNU में पढ़ाई एक रिक्शा वाले का बेटा भी कर सकता था, उस रिक्शे वाले के बेटे को सोचना पड़ेगा। आप एजुकेशन की बात नहीं कर रहे हो, आप हेल्थ की बात नहीं कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो? आप पैसे खर्च करना चाहते हो इस वाहियात चीजों को। कोई आपको समझना पड़ेगा कि देश बहुत बड़ा है। हम एक घंटे बाद आप बनारस से allahbad चलिए, भाषा बदल जाएगी। का गुरु का हो था बनारस में, allahbad पहुंची बनारस में, allahbad में भाषा बदल जाएगी। कैसन है भैया, हर क्षेत्र में लैंग्वेज बदलती है यहाँ। और जो कल उसने मुझे एक डेंजरस चीज दिखाई जो मैं देख रहा था कि मेरा देश बड़ा छोटा है अफगानिस्तान, अफगानिस्तान में शिया सुन्नियों की लड़ाई हो रही है, हम आपस में लड़ रहे हैं और खत्म हो चुके हैं और लोग पॉलिटिकल यूज कर। अगर आपके देश में लड़ाई शुरू हो गई जो हो गई है, तो आपके देश में लड़ाई होगी धर्म की, आपके देश में लड़ाई होगी स्टेट की, आपके देश में लड़ाई होगी जात की, आपके देश में लड़ाई होगी लैंग्वेज की, और आर्म्स आपके देश में पहुंचाना रशिया के लिए, अमेरिका के लिए, इन सब के लिए आसान है और यही वो चाहते हैं। और अगर ये लड़ाई शुरू हुई जो हो चुकी है, यूपी में जो हाल हो रहा है, one of my friend is coming, he is coming from UP, I really wanted him and he will share अभी आपको यूपी में क्या हुआ है। यूपी में जो हाल हो रहा है वो हाल कश्मीर में बहुत समय पहले था और हम सब ने आंखें नहीं खोली थी। कश्मीर में हो रहा है भाई साहब, हमसे दूर है, ठीक है, वहां पे रहते हैं, मेजोरिटी मुस्लिम में रहती है, हमें क्या हो रहा है। आज जब ये हमारे घर पे दस्तक दिए तब हमें समझ में आ रहा है, शिट, कश्मीर में ऐसा था, अच्छा नॉर्थ ईस्ट में ऐसा था। आर्मी आपके घर के पास बगल में रहती है, यूपी में, अयोध्या में, वो he was sharing with me yesterday कि अयोध्या में आर्मी वहां पे रह रही है, आप वापस वहां से भी आर्मी को बाहर निकलती है और आप उसे देख सकते हैं।
फैजाबाद में, फैजाबाद करंट है।
फैजाबाद में, अयोध्या में, कई जगह पे। और यूपी में हम रोज न्यूज में सुन रहे हैं, वो न्यूज सुन रहे हैं, वो कितना न्यूज बता पा रहा है that's also we don't know. If they are saying 30 people or 40 people, we don't know how many people die. Now police, they are entering in the people's house that they were doing in the Kashmir from long time. ये बहुत समय से कर रहे थे। तो सर मेन बात ये समझना जरूरी है, अगर हमने नहीं रोका तो बहुत ज्यादा देर हो जाएगी, बहुत ज्यादा देर हो जाएगी और फिर हमारे हाथ में नहीं होगा, वो लहर ऐसी बहेगी कि बहा के ले जाएगी। तो आज जरूरी ये है कि हम इस पे सोचना शुरू करें और सोचने के साथ हम काम कैसे कर सकते हैं उस पर बात करें। So what we are going to do, anyone wants to talk, anyone wants to share anything, you guys are most welcome. आप अपनी कोई कहानी, कोई बातें बताना चाहते हैं, हम उस पर बैठ के बात कर सकते हैं। The second, when we'll go back, before that we'll plan, we'll design a group. So idea ये है कि इनकी लड़ाई इन्हीं के तरीके से लड़नी बहुत जरूरी है और बहुत नॉन वायलेंट। आप समझिए इस बात को कि वायलेंस का यूज कर रहे हैं, जामिया में अटैक करने का इरादे के पीछे समझिए, they are so designed, we are not. हम अभी भी वो बात कर रहे हैं कि अच्छा आसाम में caa की बात है, nrc की बात नहीं है, जस्ट हैपेंड। आपने भी कुछ लोग हैं यहाँ पे, हमें ये समझना पड़ेगा कि हमें बात caa की भी करनी है, nrc की भी करनी है, हमें और बिल्स की भी बात करनी है, npr की बात करनी है, हमने डाटा बिल की बात करनी है। हमें समझना है आप कौन होते हो मेरे घर में इस तरह घुस करके झांकने वाले, और आप कौन होते हो ये डिसाइड करने वाले कि मेरा देश है कि नहीं है। तो हमें ये बात समझना पड़ेगा कि हमें एकजुट होना बड़ा जरूरी है, नहीं तो फिर वही हो जाएगा, लड़ाई इधर उधर होकर भड़क जाएंगे हम। तो अभी इससे पहले अगर गोरे लड़ रहे थे, उनके पास जब चीजें नहीं थी, भगत सिंह को जा करके वो अब आप देखिए भगत सिंह ने क्या किया था। उन्होंने कहा था बॉस मेरी बात लोगों तक पहुंचनी चाहिए, और उसने बड़ी छोटी बात कही थी कि बहुत बहुत बड़ी बात कही थी कि ये बात तभी पहुंच सकती है जब धमाका होगा। धमाका में वायलेंस नहीं थी, धमाका में सिर्फ ये बात थी कि नॉन वायलेंट तरीके से हम अपनी बात, अपनी कहानी जो हम चार्ट पेपर लिए हुए हैं, हम जो प्लेकार्ड बना रहे हैं, वो बात लोगों तक पहुंच जाए। जर्नलिज्म उस समय जो भी था बचा हुआ था और काम कर रहा था, चाहे वो ब्रिटिश के जर्नलिज्म और कुछ हिंदुस्तानी जर्नलिस्ट भी थे। आज जर्नलिस्ट बिक चुके हैं, तो हमें क्या जरूरत है? हम सबको जर्नलिस्ट बनने की जरूरत है। Now what they did, they used videos, they went everyone's place, they went everyone's house by using Facebook, by using Insta, by using all those different kind of write-ups. I started telling people कि बॉस हिंदू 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 याद करो, हिंदुओं का देश है और हिंदू को बचाना, ये नहीं तो मुसलमान खत्म हो गए। मुझे याद है कि बचपन में मेरे साथ ये बात कही जाती थी, मेरे पिताजी कहते थे अरे मुसलमान इनके यहाँ रोजा पढ़ने मत जाइए, मतलब रोजा पढ़ते मत जाइए। ये बात मेरे जहन से तभी खत्म हुई जब मैं बनारस से delhi आया और उस समय मेरे समझ में नहीं आता था और मैं रोजा खोलने के लिए उनके पास चला जाता था, और क्योंकि खाना बड़ा अच्छा मिलता था, बड़ा मजेदार, तो मैं वहां चला जाता था। बाद में मुझे समझ में आया कि इंसानों को बांटा है कितनों इन्होंने, मेरे घर वालों ने। तो हमें स्टार्ट पहले अपने घर से करनी पड़ेगी। That we have to understand कि we have to start from our own house. अगर घर में ऐसी बात होती है, अगर वो बोलते हैं तो फिर बदलो। मेरे घर वालों ने ये कहा था कि शादी किसी से करना, लड़की मुसलमान नहीं होनी चाहिए। मैंने बोला कि अगर अब तो मैं पक्का मम्मी करूंगा कि मुसलमान लड़की लेके आना। The problem is कि टू चेंज the psyche, क्योंकि वो एंटर कर गए साइकी में आपके बहुत भयानक तरीके से। Now I decided to change my parents, so that's very important. Now slowly slowly, क्योंकि अगर धीरे धीरे कल को वोट देने वाले ही हैं तो उनको ये समझना जरूरी है कि बॉस आप ये नहीं कर सकते। ये देश जो है बहुत ऐसा वसुधैव कुटुंबकम वाला देश है। जब 47 में आज़ादी की बात हुई थी तो हमारे देश में हमने ये कहा था कि हम ये रिलीजियस बेस नहीं बनाएंगे। जो पाकिस्तान ने कहा कि हम अपने मुस्लिम धर्म को लेके जाएंगे तो वहां बचाना है, और पाकिस्तान वहां गया। हमारी खूबसूरती यही है कि हमने डिसाइड किया कि हम इसको रिलीजन नहीं बनाएंगे, हमारे यहाँ सब धर्म एक साथ रहेंगे। और वो कॉन्स्टिट्यूशन वहां पे उस समय जब बनता है, उस कॉन्स्टिट्यूशन में जब आप घुस जाते हैं तो आप समझ लीजिए कि वो हमारे घर में घुस गए। और हमें हर इंसान को यहाँ पे, हर इंसान को, चाहे वो कोई भी हो, उन तक बात ये पहुंचनी बड़ी जरूरी है, क्योंकि आदमी रोजमर्रा की रोटी में बिजी है। आप जाके कहोगे चाय वाले को कि भाई क्या वोट दो, बोला भैया मेरे कल को मेरा बच्चे का पेट पालना है, उसके बारे में सोचूं कि नहीं सोचूं, वो कौन कर रहा है। मेरी कल बनारस में कुछ लोगों से बात हुई, उन्होंने कहा बुनकारों की हालत खराब है हड़ताल की वजह से। कुछ जगहों पे ये भी सुनने को मिल रहा है चक्का जाम कर देंगे, वो कर देंगे, कर देंगे, सब बकवास है। इस तरीके से नहीं हो पाएगा। We have to go in a very non violent way, we have to understand those thing, we have to understand every single thing and how we can work together. तो if we are here, आज इतने लोग जो हम यहाँ पे हैं, मुझे लगता है कि हम सब कुछ शेयर करना चाहते हैं, वो शेयर करें। और यहाँ से we have some ideas that how we can work, how we can take it further. If you guys have some idea or something that you feel, because यहाँ पे मुझे लगता है कि जितने लोग आए हैं हम सब ऑलरेडी जानते हैं, लगभग जानते हैं, और लगभग हम सब एक पेज पे। जो नहीं जानते वो दूर बैठे हैं वो, और वो चिल्ला के जैसे आप फेसबुक पे लिखते हो तो कहते हो ये देखो टेररिस्ट आदमी। ये खतरनाक हो चुका है। मेरा दोस्त मुझसे आज बढ़ चुका है, इन्होंने, मैं और ये हम लड़ जाते थे, हम कहते थे यार तू चल ऐसे बात कर रहा है, ऐसे कर रहा है, हम इस तरीके से अलग नहीं हो गए। आज वो अचानक आपको टेररिस्ट कह देते।
यूपी में जो हो रहा है या देश के तमाम शहरों में कोनों में हो रहा है, इनका स्ट्रेटजी है कि ये आज का मुद्दा हिंदू मुस्लिम हो जाना चाहिए। तो हम जितने भी आंदोलनकारी, जहाँ तक वीडियोस जो आ रहे हैं वो वीडियो पुलिस वालों के आ रहे हैं कि पुलिस वाले बंद घरों में पत्थर मार रहे हैं और उन लोगों को प्रोवोक कर रहे हैं। तो हम जो तमाम जनता है, जो यूथ है हमारा, वो किसी भी कम्युनिटी का है, हम उससे ये अपील करते हैं कि वो हिंसा बिल्कुल ना करे, वो अपना आंदोलन शांति से करे। और शांति से आंदोलन करने के बहुत सारे तरीके हैं, क्योंकि इनकी पहली स्ट्रेटजी है कि हम लोग हिंदू मुस्लिम करें और यहाँ पे देश में अनस्टेबिलिटी डेवलप हो, और अनस्टेबिलिटी से इनके तमाम जो मुद्दे हैं वो मुद्दे सारे ढक जाएंगे। मुद्दे तमाम हैं और उन मुद्दों को मैं देखता हूँ Jantar Mantar, police headquarter, JNU, Jamia, ये जितनी जगह है सारा एजुकेटेड क्राउड है जो इनके अगेंस्ट में आवाज़ उठा रहा है, और जितना भी अनएजुकेटेड जो क्राउड है वो सब भक्ति में लीन है, उनको कोई लेना देना नहीं है, एजुकेशन से उनका कोई लेना देना नहीं है, वुमेन सिक्योरिटी से उनका कोई लेना देना नहीं है, हेल्थ फैसिलिटी से उनका कोई लेना देना नहीं है।
इसमें एक ऐड करूंगा, एजुकेशन और लिटरेसी दो अलग चीज। जो एक लिटरेट एजुकेशन है नहीं।
लिटरेट होना अलग बात है,
हम अगर ये कहें कि जो गरीब तबका है या छोटा तबका है वो एजुकेटेड और वो भक्त है, नहीं।
एजुकेटेड का मतलब है जो देश को देश समझता है। एजुकेशन सिर्फ सर्टिफिकेट लेने से एजुकेशन नहीं होती। एजुकेशन का मतलब होता है पहले हम इंसान हैं, उसके बाद हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, ईसाई है, और सबसे जरूरी चीज़ है देश। तो देश सबसे जरूरी है, देश के लिए शांति बहुत जरूरी है, शांति बहुत जरूरी है, एजुकेशन बहुत जरूरी है।